हे गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करने वाली हूँ sun tan removal routine, जिसमें मेरा कुछ पर्सनल फेवरेट है, नेचुरल home remedies mask है और बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली भी है। सो, पहले ही मैं इंटरनल केयर से शुरुआत करूँगी इस ग्लोइंग skin drink के साथ। सो, यहाँ पे मैंने पाइनएप्पल ले लिया है वन स्लाइस, मीडियम साइज़ का क्यूकम्बर और एक कोकोनट वाटर। तीनों को अच्छे से मिक्स करना है एंड इस जूस को अगर रेगुलर आप पियोगे आपके skin का जो टेक्सचर है बहुत ऐसे इम्प्रूव करेगा, skin को ग्लो करेगा, जितना भी बैड टॉक्सिन है उसको रिमूव करेगा, आपका एक्ने भी है तो उसको भी रिमूव करेगा और धीरे धीरे आप खुद महसूस कर सकोगे कि आपकी skin कितना अच्छे से इम्प्रूव हुआ है। ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों को बता रही हूँ। अगर आप इंटरनली skin को इम्प्रूव नहीं करोगे, एक्सपेंसिव चाहे कितना भी आप सीरम, मॉइस्चराइजर कुछ भी लगा लो, आपके skin कभी भी अच्छी नहीं हो सकती है। और ये नहीं कि आपको यही जूस पीना है, आप रेड जूस भी पी सकते हो, जैसे कि बीट रूट, ग्रीन जूस भी पी सकते हो। मेरे चैनल पे बहुत सारा जूस मैं आप लोगों के साथ SHARE करती हूँ, क्योंकि मैं भी ऑल्टरनेट करके पीती हूँ, क्योंकि एक टाइप का जूस तो आप ऑल टाइम नहीं पी सकते हो, बोर हो जाओगे। तो ऑल्टरनेट करके जूस पिया करो ताकि आपका इम्प्रूव हो skin को इंटरनली, अपने हेल्दी लाइफस्टाइल को अच्छे से मेंटेन रखो। और भी अच्छी अच्छी जूसेस की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी ताकि आपके skin हमेशा हेल्दी रहे। एक्सटर्नल केयर के साथ अब इंटरनल केयर में आपको इंक्लूड करना है, ये मेरा बहुत ही फेवरेट बॉडी उपटन है। राइस और मसूर दाल को अच्छे से ग्राइंडर में ग्राइंड करना है, पर बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं करना है, जस्ट हल्का सा दरदरा रहना चाहिए। उसके बाद tomato प्यूरी और यहाँ पे हल्दी डालेंगे, वाइल्ड टर्मरिक यहाँ पे मैंने यूज़ किया है, और दही। ऑप्शनल है लेमन, अगर चाहो तो ऐड कर सको और नहीं चाहो तो इसको टोटली स्किप कर सकते हो। तो बॉडी उपटन रेडी हो गया। अब मैं sun tan removal face mask बनाऊंगी जो बहुत ज़्यादा effective है। मेरे sun tan को रिमूव करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प किया है और बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है। बट यहाँ पे मैं मेजरमेंट यूज़ करती हूँ क्योंकि इसको इक्वल क्वांटिटी में लेना है। तो यहाँ पे मैंने बीट रूट पाउडर लिया है 2.5, यहाँ पे मैंने सैंडलवुड पाउडर लिया है 2.5 और यहाँ पे मैंने लिया है ऑरेंज पील पाउडर 2.5। उसके बाद थोड़ा सा मिल्क से इसको मैंने अच्छे से पेस्ट बना लिया है। इसको आप कभी भी लगा सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगी आप जब नहाओगे उसी टाइम पे इसको लगाना। आपका अगर टाइम नहीं होगा तब वीकली भी इसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसके साथ एक ट्विस्ट है, आपका एक ही टाइम पे दो काम हो जाएगा, फेस का और बॉडी का। फेस में आपने लगा लिया, इसको पंद्रह मिनट रखो काफ़ी है। अब जो बॉडी वाला उपटन हम लोगों ने रेडी किया था, अब लगे हाथ इसको भी बॉडी पे अप्लाई कर लेंगे। तो फेस mask जब तक सूख रहा है तब तक अपना बॉडी उपटन भी लगाना हो जाएगा। ये बॉडी उपटन आपके स्किन टैन को इतना अच्छे से रिमूव करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये इफेक्टिव एक उपटन है, क्योंकि इसमें tomato है जो skin को लाइट करने के लिए, ब्राइट करने के लिए और आपकी skin का sun tan रिमूव करने के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, क्योंकि इसमें नेचुरल ब्लीचिंग प्रॉपर्टी है और आपके यहाँ पे मसूर दाल राइस मैंने ऐड किया है एंड लैक्टिक एसिड है दही में, जो skin को मॉइस्चराइज भी करेगा, skin को आपके बहुत अच्छे से टैन को रिमूव भी करता है। मेरा स्किन टोन इतना ज़्यादा क्लियर नहीं था, मेरा स्किन टोन और ज़्यादा डार्कर था। अभी मैं डस्की स्किन टोन की हूँ तो मेरा स्किन टोन बहुत ज़्यादा इम्प्रूव किया है। टीनेज टाइम में उतना पता नहीं था तो बहुत ज़्यादा टैन हो गया था, तो मेरा स्किन टोन बहुत ज़्यादा डार्कर भी था, पर धीरे धीरे home remedies यूज़ करते करते मेरा स्किन टोन बहुत ज़्यादा ब्राइट हो गया है। एंड मैं अभी मैं प्रॉपर बोल सकती हूँ कि हाँ मैं डस्की स्किन टोन की हूँ, पर पहले तो डस्की नहीं, पहले तो ब्लैक स्किन टोन की हूँ यही बोला जाता था, बिकॉज मेरा स्किन टोन काफ़ी डार्कर था। So guys, sun tan removal routine को हफ्ते में एक से दो दिन ज़रूर फॉलो करना एंड लव योर सेल्फ। अब नेक्स्ट home remedy है जॉइंट के लिए, जैसे कि एल्बो, नीज, अंडर आर्म। ये कुछ ऐसा बॉडी पार्ट है जो बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन होता है, डार्कनेस के वजह से कॉन्फिडेंस भी बहुत ज़्यादा लो हो जाता है और ये home remedies मेरा आजमाया हुआ है। टर्मरिक को अच्छे से ब्राउन कर लेना है बट जलाना नहीं है। उसके बाद टी ट्री एसेंस ऑयल, थोड़ा सा ऑलिव ऑयल, विटामिन ई का कैप्सूल, एलोवेरा जेल और पोटैटो का जूस, इन सबको मिक्स करके एक अच्छे से पेस्ट बना लेना है और रेडी हो गया है ये home remedies. ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और पावरफुल है आपके डार्कनेस के लिए, जॉइंट के लिए ये मैजिक के जैसा काम करता है। आपका अंडर आर्म भी बहुत ज़्यादा डार्कर है तो बहुत अच्छे से लाइट करेगा। जैसे कि मेरा स्किन टोन, मैं सांवली स्किन टोन की हूँ, डस्की स्किन टोन की हूँ, तो उस हिसाब से अभी जो मेरा कलर आया है अंडर आर्म नीज का वो ठीक है। इससे ज़्यादा मैं कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकती क्योंकि वो मेरा स्किन टोन या फिर मेरा जेनेटिक अलाउ नहीं करेगा। अब मैं डस्की स्किन टोन की हूँ, उसके हिसाब से मेरा अंडर आर्म एल्बो जैसा होना चाहिए अभी है, और इस रूटीन को फिर भी मैं फॉलो करती हूँ क्योंकि देखो बाहर निकलते सैंटन होता है, पिगमेंटेशन होता है, अब जब तक ज़िंदगी है ये सारी चीज़ तो होती रहेगी, तो अपना टेक केयर करना ये सारी चीज़ का ख्याल रखना खुद के ऊपर है ताकि आप अपने आप को कितना अच्छे से ग्रूम और अपने आप को कितना अच्छे से टेक केयर कर सको। जब मैं छोटी थी तो इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस मेरा डाउन था कि मैं कभी शॉर्ट ड्रेस नहीं पहनी हूँ, कभी स्लीवलेस कोई भी ड्रेस नहीं पहनी हूँ, हमेशा फुल स्लीव पहनती थी क्योंकि गाइड करने वाला भी कोई नहीं था। पर आज मेरा स्किन टोन जैसे भी इवन हुआ है, आज मैं सारे ड्रेस पहनती हूँ, अपना शौक को भी पूरा करती हूँ क्योंकि मुझे ये सारी चीज़ अच्छा लगता है। मैं डस्की स्किन टोन की हूँ पर इवन स्किन टोन है मेरा और मेरा स्किन टोन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है because I love myself. तो आप लोग भी अपने आप को और ज़्यादा निखारो, ग्रूम करो, किसी के साथ भी अपना कंपेयर मत करो क्योंकि आप जो हो खुद में बेस्ट हो, खूबसूरत हो और अपने आप को प्यार करो। नेक्स्ट home remedies, अभी तक आपने सब कुछ ट्राई कर लिया फिर भी आपका sun tan रिमूव नहीं हो रहा है, पिगमेंटेशन नहीं जा रहा है, आपकी स्किन ब्लैक डल वही नज़र आ रहा है, आपकी स्किन में कोई ग्लो नहीं है, तो ये रेमेडीज़ आपके लिए है क्योंकि आपका फेस और बॉडी दोनों में ही आप अप्लाई कर सकते हो। इसमें जितने सारे मैंने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किया है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है स्किन को ब्राइट और ग्लो बनाने के लिए। यहाँ पे खास मैंने इंग्रेडिएंट्स ऐड किया है वो है लिकोरियस पाउडर, जो मुलेठी पाउडर के नाम से भी हम लोग जानते हैं। यहाँ पे मैंने सैंडलवुड पाउडर ऐड किया है और मेरा घर पे रोज़ पेटल का पाउडर था जो मैंने घर पे ही बनाया था उसको भी मैंने ऐड किया है। बीट रूट जूस भी ऐड किया है, बीट रूट पाउडर भी। यहाँ पे मैं कोई भी पानी का इस्तेमाल नहीं करूँगी। बीट रूट अपने आप में एक पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है जो स्किन को ब्राइट और लाइट करने में बहुत हेल्प करता है। मुलेठी का पाउडर भी स्किन को बहुत अच्छे से लाइट करता है, ये भी पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट है। और यहाँ पे मैंने सैंडलवुड पाउडर यूज़ किया है, ये भी आपको स्किन को लाइट करने में, ब्राइट करने में हेल्प करता है। रोज़ पेटल पाउडर भी आपको स्किन को ब्राइट और लाइट करने में हेल्प करता है because lots of antioxidant. So ये एक पावरफुल mask है जो आप पूरा बॉडी पे लगा के रखो 15 से 20 मिनट, उसके बाद आप नहा लो। हफ्ते में इसको 4 दिन करो अगर ज़्यादा स्किन में प्रॉब्लम है तो। उसके बाद इसका रिजल्ट देखो, अमेजिंग है। मेरा स्किन टोन को काफ़ी हद तक इम्प्रूव किया है, sun tan पिगमेंटेशन को रिमूव किया है। तो मेरा आजमाया हुआ home remedies है, हाईली रिकमेंड करूंगी, अगर चाहो तो यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट रेमेडी है skin brightening face mask. इसके लिए थोड़ा सा पानी को बॉईल कर लेंगे, जब उबाल आ जाएगा उसके बाद 1 टीस्पून यहाँ पे मैं राइस फ्लोर ऐड कर रही हूँ। उसके बाद अगर आपको क्वांटिटी बढ़ाना है तो आप 2 स्पून भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो ताकि आपका फेस नेक दोनों कवर हो जाए। उसके बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाए, यहाँ पे मैं एक से दो स्पून आप दही डाल सकते हो आपके क्वांटिटी के हिसाब से। उसके बाद हाफ टी स्पून यहाँ पे मैंने हनी ऐड किया है। तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद फेस और नेक पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। ये हेल्प करता है आपका प्रिवेंट स्किन एजिंग को रिड्यूस करता है, हार्मफुल इफेक्टिव यूवी रेज से आपको प्रोटेक्ट करता है, स्किन को लाइटिंग करता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने राइस फ्लोर ऐड किया है। सो ये बहुत अच्छे से स्किन को ब्राइट करता है, सन टैन को भी रिमूव करता है, एक्सेस ऑयल को एब्जॉर्ब करता है, स्किन को सूद और स्मूथ करता है, रिपेयर करता है सन डैमेज से। नेक्स्ट है सन टैन बॉडी एक्सफोलिएटर। ये मेरी उन सारे सिस्टर के लिए है जिनके पास टाइम एकदम भी नहीं है, जो पीजी हॉस्टल में रहती है या फिर जो बहुत ज़्यादा आलसी है, वो झट से ही यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने शुगर लिया है, शुगर को अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे पर पाउडर नहीं बनाएंगे, सिर्फ ग्राइंड करना है, दरदरा रखना है। उसके बाद एक बॉल में आप जितना क्वांटिटी का लेना चाहते हो पाउडर को ले लेना है शुगर का। उसके बाद यहाँ पे कोकोनट ऑयल ऐड करेंगे, यहाँ पे बॉडी शावर जेल ऐड करेंगे और एसेंस ऑयल। यहाँ पे मैंने दो टाइप का यहाँ पे शावर जेल ऐड किया है। ये मैं करती हूँ और क्यों करते भी बता रही हूँ, क्योंकि मुझे फ्रेग्रेंस बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। दोनों का दोनों टाइप का फ्रेग्रेंस है। अभी समर टाइम है इसलिए मैं इसको यूज़ करती हूँ। और इस शुगर बॉडी एक्सफोलिएटर को आप तीन से चार दिन भी स्टोर कर सकते हो। बहुत अच्छे से आपका टैन भी रिमूव करेगा, स्किन को एक्सफोलिएट भी करेगा और स्मूथ और सॉफ्ट स्किन आपको प्रोवाइड करेगा। skin care करने के बाद अगर बॉडी को प्रोटेक्ट नहीं किया यूवी रेस से तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ skin care करने का। तो हमेशा अपने बॉडी को प्रोटेक्ट करो यूवी रेस से, सनलाइट से, इसलिए हमेशा एसपीएफ बॉडी लोशन अप्लाई करो अपने ओपन एरिया में। घर पे भी आप रहो तभी भी आप बॉडी पे सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करना, क्योंकि आप किचन पे जा रहे हो, छत पे जा रहे हो या फिर विंडो पे से लाइट आता है, उससे भी आपके स्किन को टैन कर सकते हैं, सनलाइट से डैमेज हो सकता है। तो अपने फेस और अपने बॉडी पे एसपीएफ ज़रूर आप लगाया करें, क्योंकि इससे आपके स्किन बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, हेल्दी रहेगा और जो भी आप skin care कर रहे हो उसका आपको बेस्ट रिजल्ट दिखने मिलेगा। सो, अभी समर का टाइम है, बाहर तो निकलना है, ज़िंदगी है, काम भी करना है, सब कुछ करना है, पर सनटैन भी होगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। पूरा दिन पे अगर सनटैन होता है, अगर टाइम मिलता है तो रात में कोई भी एक फेस mask लगा लो और बॉडी पे आप हफ्ते में एक से दो कोई भी उपटन लगा लो, ताकि आपका सनटैन भी ना हो, रिमूव हो जाए और अपना हैप्पीली अपने लाइफ को आप इंजॉय कर सको। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल रहा होगा एंड ये सारे जो homeremedies है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, तो आप लोग इजीली इसको अपने बॉडी पे, अपने फेस में भी अप्लाई कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर देना। फिर मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।